चलिए आज बनाते हैं हैदराबादी पनीर, जो खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं, बनाना भी बहुत आसान है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। हमारी वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगेगा तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। तो चलिए हैदराबादी पनीर बनाना हम शुरू करते हैं। हमें एक पैन लेना है, आप कढ़ाई भी ले सकते हैं। इसमें तीन से चार चम्मच जितना हमें तेल डालना है। तेल अच्छा गर्म हो चुका है। अभी हमें इसमें 200 ग्राम कटे हुए पनीर को डालना है। तेल अच्छा गर्म रहेगा तो पनीर चिपकते नहीं हैं। नॉनस्टिक वाले में तो नहीं चिपकते हैं ऐसे भी, लेकिन आप अगर कढ़ाई का यूज़ कीजिएगा तो तेल को अच्छा गर्म कीजिएगा, नहीं तो ये कढ़ाई में चिपक जाते हैं। अभी हमें इसे थोड़े-थोड़े देर में चला लेना है। पनीर को हमें हल्का भूनना है, बहुत ज़्यादा नहीं भूनिएगा, नहीं तो पनीर चिमड़ा हो जाते हैं। अभी आप देख सकते हैं पनीर हल्का भून चुके हैं। अभी हमें इसे निकाल लेना है और बचे हुए तेल में हमें डाल देना है सात से आठ लहसुन के कलियां, एक इंच अदरक। इसे हमें चला लेना है। इसमें हमें डाल देना है एक बड़ा साइज़ का रफली कटा हुआ प्याज, चार हरी मिर्च। आप हरी मिर्च को कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं तो हरी मिर्च ज़्यादा डालें। अभी हमें इसे चलाते हुए हल्का भूनना है, लगभग एक से डेढ़ मिनट के लिए। इसे भूनते हुए लगभग डेढ़ मिनट हो चुका है, ये हल्का भून चुका है। अभी हमें इसमें डाल देना है एक रफली कटा हुआ टमाटर। इसे भी थोड़े देर के लिए हमें भून लेना है। गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है। अभी टमाटर भी हल्का भून चुके हैं। इसे हमें वापस चला लेना है और अभी हमें इसमें डाल देना है थोड़े से पालक के पत्ते। थोड़े से हमें डाल देना है धनिया पत्ता, डंठल के साथ ही डालना है। थोड़ा नमक डाल देना है। इसे हमें ढक कर पकाना है जब तक ये सॉफ्ट ना हो जाए। तब तक हमें इसके लिए मसाले बनाना है। चार से पाँच चम्मच फैटी हुई दही लेना है। इसमें एक छोटी चम्मच डाल देना है धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर। इन सबको हमें मिक्स कर लेना है। आप लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। मसाले मिक्स हो चुके हैं। अभी हमें सब्जियों को देख लेना है, चेक कर लेना है। तो अभी आप देख सकते हैं सब्जी अच्छे से पक चुके हैं, सॉफ्ट हो चुके हैं। इसे निकाल लेना है। ठंडा होने के बाद इसे हमें पीस लेना है। अभी वापस हमें पैन में डाल देना है तीन से चार चम्मच जितना तेल। तेल गरम हो चुके हैं। आधी छोटी चम्मच जीरा डालना है। अभी हमें इसमें कुछ खड़े मसाले डालना है, जैसे दालचीनी, इलायची, काले मिर्च, लाल मिर्च। इन सबको हमें हल्का भून लेना है। ये सब हल्का ब्राउन हो चुके हैं। इसमें डाल देना है पीसे हुए प्यूरी को। इसे हमें चला लेना है। गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है और इसे हमें हल्का भून लेना है लगभग एक से डेढ़ मिनट के लिए। थोड़े थोड़े देर में हमें इसे चला लेना है।
तो इसे भूनते हुए लगभग डेढ़ मिनट हो चुके हैं। अभी हमें इसमें मिक्स किए हुए दही वाले मसाले को डाल देना है। लो हीट पर दही को डालिएगा, नहीं तो दही का फटने का थोड़ा चांस रहता है। अभी हमें इसे चला लेना है, अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अभी हमें इसमें डाल देना है नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालें। पहले भी थोड़ा नमक डला हुआ है जब भून रहा था पालक, धनिया पत्ता ये सब तो तो ध्यान से डालिएगा नमक। और अभी हमें इसे वापस चला लेना है। तो अभी आप देख सकते हैं मसाले से तेल सेपरेट हो चुके हैं, ये अच्छे से भून चुके हैं। मसाले को अच्छे से भूनिएगा तभी आपका ग्रेवी बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनेंगे। अभी इसमें डाल देना है पानी, आधा ग्लास जितना पानी डालना है, लगभग डेढ़ सौ से दो सौ एम एल जितना। अभी हमें इसे चला लेना है और अभी हमें इसमें उबाल आने देना है। तो अभी आप देख सकते हैं ग्रेवी में उबाल आ चुके हैं। इसमें हमें भुने हुए पनीर के पीसेस को डाल देना है और अभी हमें इसे चला लेना है। इसमें हमें डाल देना है गरम मसाला पाउडर। आप पसंद करते हैं तो डालें, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। आधी छोटी चम्मच। अभी वापस हमें इसे चला लेना है, मिक्स कर लेना है। ढक कर इसे हमें चार से पाँच मिनट के लिए पकने देना है। इसे पकते हुए लगभग पाँच मिनट हो चुके हैं। कढ़ाई का ढक्कन हटा लेना है और अभी हमें इसे चला लेना है। तो देख सकते हैं बहुत ही स्वादिष्ट हैदराबादी पनीर बनकर तैयार है। इसमें डाल देना है थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता। अभी हमें गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है। आप इसे रोटी, पराठा, नान, तंदूरी रोटी के साथ सर्व करें, सभी को काफ़ी पसंद आएंगे। हमारी वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा होगा तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching.